नमो नमः दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल HP SANSKRIT में। दोस्तों, पिछले भाग में हमने वेदांग परिचय भाग एक के अंतर्गत शिक्षा, व्याकरण और छंद के विषय में जाना था। दोस्तों, उसी का कुछ थोड़ा सा दोहराव करते हुए हम अगले भाग को शुरू करेंगे, जिसमें हम षड वेदांगों के विषय में पूर्ण रूप से अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं आज के इस भाग में। सर्वप्रथम वेदांग। तो वेदांग शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो था मुंडकोपनिषद में हुआ था, यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आगे चलते हैं, पाणिनीय शिक्षा के श्लोक संख्या इकतालीस और बयालीस के अंतर्गत वेदांगों का महत्व बताया हुआ है, जिसके लिए कहा गया है, छन्दः पादौ तु वेदस्य हस्तौ कल्पोत्पठ्यते, ज्योतिषं नयनं चक्षु नृक्तं श्रोत्रमुच्यते, शिक्षा घ्राणं तु वेदस्य मुखं व्याकरणं स्मृतं, तस्मात् साङ्गविधत्येव ब्रह्मलोकं महीयते। अर्थात छन्दः पादौ तु वेदस्य, छंद जो है वेद पुरुष के पाद हैं, पाद अर्थात पैर हैं। कल्प जो हैं वेद के हाथ हैं, ज्योतिष नेत्र हैं, निरुक्त श्रोत हैं, शिक्षा नासिका है और व्याकरण जो है वेद पुरुष का मुख है। दोस्तों, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ से एक ना एक प्रश्न निश्चित रूप से हर एक परीक्षा में आता है। आगे चलते हैं, वेदांग जो हैं छह हैं, जिनका हमने ऊपर जाना भी वैसे, तो उनके नाम कुछ इस प्रकार हैं: शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। सर्वप्रथम बात करते हैं शिक्षा के विषय में, तो इसके लिए इसका अर्थ इस प्रकार से दिए गया है सायणाचार्य के अनुसार, स्वर वर्णादुच्चारण प्रकारो यत्र शिक्षयते सा शिक्षा। अर्थात जहाँ पे स्वर वर्णों के, अर्थात जो स्वर हैं अर्थात वर्ण हैं, उनके उच्चारण की जहाँ पे मूल रूप से शिक्षा प्रदान की गई है वही शिक्षा ग्रंथ है। इसका प्रतिपाद्य विषय जो है वर्णोच्चारणम, अर्थात वर्णों के उच्चारण का है। शिक्षा के छह अंग हैं दोस्तों, जो कि कुछ इस प्रकार हैं: वर्ण, स्वर, मात्रा, बल, साम और संतान। वर्ण जो है वैदिक दृष्टि से देखा जाए तो वर्णों की संख्या है बावन, लौकिक दृष्टि से अड़तालीस है और पाणिनीय शिक्षा के अनुसार तिरसठ या चौंसठ है। दोस्तों, हर बार परीक्षा में दोस्तों पाणिनीय शिक्षा के अनुसार वर्णों की संख्या पूछी जाती है, तो आपका उत्तर होगा तिरसठ या चौंसठ। स्वर जो है दोस्तों तीन हैं, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। मात्राएं तीन हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। बल दोस्तों दो हैं, जिन्हें यत्न भी कहा जाता है, आभ्यंतर और बाह्य, और इसी के अंतर्गत दोस्तों उच्चारण स्थान आते हैं। साम, साम के अंतर्गत निर्दोष या गुणयुक्त उच्चारण के विषय में बताया गया है और संतान जो है इसके अंतर्गत संहिता कही गई है। आगे चलते हैं, शिक्षा ग्रंथ जो है कुछ इस प्रकार हैं। ऋग्वेद का शिक्षा ग्रंथ पाणिनीय है, शुक्ल यजुर्वेद का याज्ञवल्क्य है, कृष्ण यजुर्वेद की वशिष्ठीय शिक्षा है, व्यास शिक्षा है, भारद्वाज शिक्षा है, मांडव्य है और अवसान निर्णय शिक्षा है दोस्तों। सामवेद की नारदीय शिक्षा है और ऋकतंत्र शिक्षा है और अंत में अथर्ववेद की मांडुकी शिक्षा है। दोस्तों हर बार प्रश्न अथर्ववेद का पूछा जाता है कि अथर्ववेद की कौन सी है, ऋग्वेद की कौन सी है और सामवेद की दोस्तों कौन सी है। आगे चलते हैं व्याकरण के विषय में। तो व्याकरण के लिए कहा गया है कि व्याक्रियन्ते व्युत्पाद्यन्ते शब्दा अनेनिति व्याकरणम, जिसमें वी और आंग यह दो उपसर्ग लगे हैं दोस्तों। पूर्ववत इसमें ल्युट प्रत्यय लगा है और ड्युक्रिय कर्ण धातु क्री धातु लगी है, जिसका प्रतिपाद्य विषय जो है शब्दों के प्रकृति और प्रत्यय का ज्ञान करवाना है। वैदिक व्याकरण को प्रातिशाख्य के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं प्रातिशाख्य के विषय में पढ़ते हैं दोस्तों। सर्वप्रथम बात आती है समान अक्षर। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है। प्रश्न आता है कि समान अक्षरों की संख्या कितनी है, तो आपके सामने स्क्रीन पर है अष्टौ समान अक्षराणि, आठ सामान्य अक्षर हैं जो कि कुछ इस प्रकार हैं: अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, रि और अर। आगे चलते हैं ससंधय अक्षराणि। ससंधय अक्षर कितने हैं दोस्तों? तो उत्तर होगा चार। परीक्षा की दृष्टि से ये दोनों ही महत्वपूर्ण हैं दोस्तों। यह अमूमन प्रश्न आ चुके हैं दोस्तों, कमीशन में भी आ चुके हैं, आ, किसी भी प्रदेश की जो टेट की पात्रता परीक्षा है उसमें भी आ चुका है और UGC NET के 25 कोड के अंतर्गत और 73 कोड के अंतर्गत दोस्तों आ, समान अक्षर आ चुके हैं दोस्तों। आगे चलते हैं अघोष कौन कौन से हैं? तो अघोष हैं क आदि पाँचों वर्णों के प्रथम और द्वितीय वर्ण को अघोष संज्ञा दी गई है, जो कि आपकी स्क्रीन पर लिखी हुई है दोस्तों। क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प और फ दोस्तों। आगे आए सूक्ष्म वर्ण। तो सूक्ष्म वर्ण जो है दोस्तों वर्ग के द्वितीय और चतुर्थ वर्ग वर्ण को सूक्ष्म संज्ञा दी गई है, जिसमें है ख, घ, छ, झ, ठ, ढ, थ, ध, फ और भ। यम वर्ण कौन से हैं दोस्तों? तो वर्गेषु आद्यत आद्यानां चतुर्णां वर्णानां मध्ये पंचमे य परे यम नाम यम संज्ञा जो है दोस्तों इसमें इसके अंतर्गत हैं कु, चू, टू, तू, पु, ये संज्ञाएं इसके अंतर्गत आती हैं दोस्तों। रक्त संज्ञक कौन से वर्ण हैं? तो दोस्तों अनुनासिक वर्णों को रक्त संज्ञक कहा जाता है, जो कि यम गण न, ये दोस्तों यह पांच हैं। और संयोग संज्ञा हलो अनंतरा संयोग, यह वर्ण संज्ञा विधायक सूत्र है दोस्तों। इसके अंतर्गत जो अच से भिन्न दो या दो से अधिक हल वर्ण होंगे इनकी संयोग संज्ञा होती है दोस्तों। यह ऋक प्रातिशाख्य के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। अब आगे बातें करते हैं हम छंद के विषय में, छंद के लिए कहा गया है यद अक्षरम परिमाणम तत्छंदम। यह कात्यायन सर्वानुक्रमणी के अनुसार कहा गया है दोस्तों। जहाँ अक्षरों की संख्या निश्चित हो उसे छंद कहा जाता है। इसमें प्रतिपाद्य विषय गान का है दोस्तों। जैसे कि वेद पुरुष के अंतर्गत पाणिनि शिक्षा में कहा गया है कि छंद पादौ तु वेदस्य, छंद जो है वेद पुरुष के पैर हैं दोस्तों। आगे बात करते हैं छंद वेदांग के प्रतिनिधि ग्रंथ जो है छंद छंद सूत्र है, जिसके रचयिता पिंगलाचार्य हैं। इसे दो भागों में बांटा गया है, पूर्व भाग और उत्तर भाग। पूर्व भाग जो है दोस्तों वैदिक छंद है और उत्तर भाग जो है लौकिक छंद है। दोस्तों यहाँ पे मैं जितने भी पॉइंट लेके आया हूँ यह परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। जैसे प्रश्न यहाँ से आ सकता है कि छंद सूत्र के रचयिता कौन है, तो आपका उत्तर होगा पिंगलाचार्य। आगे प्रश्न आ गई छंद पादौ तु डैश, छंद किसके पैर हैं, तो उत्तर होगा वेद के। इस प्रकार से प्रश्न आते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं प्रमुख वार्णिक छंदों की जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। वह है गायत्री, औष्णिक, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप और जगती। गायत्री छंद जो है इसके अंतर्गत 24 वर्ण हैं दोस्तों। प्रत्येक छंद में आप यदि उनके जो वर्णों की संख्या उसमें अगर आप चार योग करेंगे तो अग्रिम छंद की संख्या आ जाएगी। जैसे 24 में आप चार योग करेंगे तो 28 आएगा, 28 में चार योग करेंगे तो 32 आ जाएगा दोस्तों। तो उस माध्यम से आप इसको याद रख सकते हैं। जैसे गायत्री छंद में 24 वर्ण हैं, औष्णिक में 28 हैं, अनुष्टुप में 32 हैं, बृहति में 36 हैं, पंक्ति में 40 हैं, त्रिष्टुप में 44 हैं और जगती में 48 हैं दोस्तों। आगे बात करते हैं इनके पाद के विषय में। तो दोस्तों मैं यह सामने आपके अंकित किया हुआ हूँ। जैसे गायत्री छंद में तीन पाद हैं, प्रत्येक पाद में आठ आठ वर्ण हैं, तो कुल 24 वर्ण हुए। औष्णिक छंद में तीन पाद हैं, दो पहले दो पादों में आठ आठ वर्ण हैं और तीसरे पाद में बारह वर्ण हैं और कुल इसमें वर्णों की संख्या अट्ठाईस हुई दोस्तों। अनुष्टुप जिसमें कि चार पाद हैं और प्रत्येक पाद में आठ आठ वर्ण हैं दोस्तों। बृहति बृहति छंद में कुल छत्तीस वर्ण हैं और इसमें कुल चार पाद हैं, जिसमें पहले, दूसरे और चौथे पाद में आठ आठ वर्ण हैं और तीसरे पाद में बारह वर्ण हैं दोस्तों। आगे बात करते हैं पंक्ति छंद के विषय में। पंक्ति में दोस्तों पांच पाद हैं और प्रत्येक पाद में आठ आठ वर्ण हैं, कुल चालीस वर्ण हैं इसके अंतर्गत दोस्तों। आगे बात करते हैं त्रिष्टुप की। तो त्रिष्टुप में चवालीस वर्ण हैं और चार पाद हैं, प्रत्येक पाद में ग्यारह ग्यारह वर्ण आते हैं दोस्तों। और अंतिम आया जगती, इसके अंदर अड़तालीस पाद हैं और इस अड़तालीस वर्ण हैं और इसमें चार पाद हैं और प्रत्येक पाद में बारह बारह वर्ण हैं दोस्तों। तो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि गायत्री छंद में कुल कितने वर्ण होते हैं, तो उत्तर होगा चौबीस। प्रश्न आ सकता है कि पंक्ति छंद में कितने पाद होते हैं, तो आपका उत्तर होगा पाँच। इस तरीके से दोस्तों ये आपने यह आपने याद रखना है। आगे बात करते हैं मूल विषय पर, निरुक्त के विषय में।
तो निरुक्त पढ़ने का मूल प्रयोजन क्या है? सबसे पहले शब्दों की व्युत्पत्ति के लिए। जो शब्दों की व्युत्पत्ति हुई, ये दोस्तों एक सामान्य परिभा, सामान्य अर्थ है कि हम इसे क्यों पढ़ें, तो इसके बारे में बताया गया कि सबसे सबसे पहले शब्दों की व्युत्पत्ति कैसे हुई उसके विषय में जानने के लिए, दूसरे पर समानार्थी शब्दों को जानने के लिए, अर्थात एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं उनको जानने के लिए, बिनोम विलोमार्थी शब्दों को जानने, अर्थात किसी शब्द का क्या विलोम अर्थ होगा उसको जानने के लिए, और शब्द की प्रकृति और उसके प्रत्यय को जानने के लिए हम निरुक्त को इसको पढ़ने का ये मूल प्रयोजन है दोस्तों। आगे बात करते हैं निघट्टू। तो निघट्टू में कहा गया है कि महाभारत के शांति पर्व के अनुसार निघट्टू के रचयिता प्रजापति कश्यप हैं। तो प्रश्न आएगा कि निघट्टू के रचयिता कौन है महाभारत के अनुसार, तो आपका उत्तर होगा कश्यप। और निघट्टू में क्या है, तो निघट्टू में वैदिक शब्दों को गिनाया गया है, समामनाय समामनंतः, यह इसकी परिभाषा है। आगे चलते हैं, निघट्टू के ऊपर यास्क रचित भाष्य का नाम निरुक्त है, अर्थात निरुक्त जो संज्ञा है मूल रूप से यास्क के द्वारा एक भाष्य रचा गया है निघट्टू के विषय में। निघट्टू जो है वैदिक शब्दों के जिसके अंतर्गत अर्थ आते हैं दोस्तों। प्रश्न आ सकता है कि वैदिक शब्दों के अर्थ किस ग्रंथ में दिए गए हैं, तो आपके सामने अगर उत्तर होगा निघट्टू तो आपको उत्तर होगा निघट्टू। आगे चलते हैं, निघट्टू में कुल पाँच अध्याय हैं और इसमें कुल शब्द जो हैं एक हज़ार सात सौ अड़सठ हैं दोस्तों। इसमें कुल तीन पाँच अध्याय हैं, जिनमें पहले तीन अध्याय तक समानार्थक और विलोमार्थक शब्दों को बताया गया है, जिन्हें नैघट्टुक कहा जाता है। प्रश्न आ सकता है कि पहले अध्याय से लेकर तीसरे अध्याय तक की क्या संज्ञा है निघट्टू की, तो उत्तर होगा नैघट्टुक। चौथे अध्याय को नैगम कांड कहा जाता है, तो इसके अंतर्गत जो है उन कठिन शब्दों को गिनाया हुआ जो प्रकृति प्रत्यय जिनका पता नहीं चलता है उनको बताया गया है दोस्तों नैगम के अंतर्गत। और पांचवा जो अध्याय है इसमें देवताओं से संबंधित शब्द बताए गए हैं जिन्हें दैवत कांड के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं, निरुक्त के ऊपर जो टीका लिखी हुई है वो दुर्गाचार्य की दुर्गावृत्ति है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्रश्न प्रश्न की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार प्रश्न यह पूछा जा चुका है कि दुर्गाचार्य के द्वारा लिखी हुई टीका का क्या नाम है, दुर्गावृत्ति, या फिर निरुक्त के ऊपर टीका किसने लिखी है, तो उसका उत्तर होगा दुर्गाचार्य। एक अन्य वररुचि की है जिनका मूल नाम कात्यायन भी है, जिन्होंने लिखी है निरुक्त निर्णय टीका। आगे चलते हैं, दुर्गाचार्य के अनुसार चौदह निरुक्तकार हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है कि निरुक्तकारों की संख्या कितनी है, तो अमूमन दोस्तों यहाँ से दुर्गाचार्य का पूछा जाता है तो उसके अंतर्गत होगा चौदह, परंतु यास्क का मत, यास्क के मत में केवल बारह ही निरुक्तकार हैं। लेकिन यहाँ पे प्रश्न जो है या तो यास्क के अनुसार होगा या दुर्गाचार्य के अनुसार, लेकिन मोस्ट क्वेश्चन जो दोस्तों मैंने देखे आज तक देखे हैं उसमें दुर्गाचार्य के अनुसार ही पूछा गया है। अब सायणाचार्य क्या कहते हैं निरुक्त के विषय में, अर्थावबोधे निरपेक्षतया यद ज्ञातम यद जातम यत्रोक्तम तन्निरुक्तम। आगे चलते हैं, दुर्गाचार्य ने निरुक्त में पांच प्रतिपाद्य विषय बताए हैं जिसका प्रमाण कुछ इस प्रकार है आपकी स्क्रीन पर दोस्तों।
वर्णागमो वर्ण विप्रयश्च द्वैचापरो वर्ण विकारनाशौ धा धातोस्तदर्थतिशयेन योगः तदुच्यते पंचविध निरुक्तम। अर्थात निरुक्त के पांच भेद हैं, जिसमें क्या क्या है? वर्णागम, वर्ण विप्रय, वर्ण विकार, वर्णनाश और धातु अतिशय। ये दोस्तों पांच निरुक्त के प्रकार हैं। अब बात करते हैं निरुक्त के पहले और दूसरे अध्याय में क्या है। तो पहला अध्याय जो है दोस्तों पद जाति है। पद में बताया गया है दोस्तों नाम, आख्यात, उपसर्ग और निपात के विषय में, षडंग षडभाव विचार के विषय में, निर्वचन के उद्देश्य के बारे में बताया गया है। दूसरे अध्याय में निर्वचन की सिद्धियां और व्युत्पत्तियों के विषय में बताया गया है। दोस्तों यहाँ से महत्वपूर्ण पहला अध्याय है परीक्षा की दृष्टि से UGC NET के लिए और कमीशन के लिए भी दोस्तों, जहाँ पे नाम, आख्यात, उपसर्ग और निपात और षड विकारों के, षड भाव विकार के विषय में यहाँ से दोस्तों कई बार प्रश्न आते हैं ये दो पॉइंट से। तो हम बात करते हैं आज इन दोनों विषयों पर भी। यह दोस्तों मैंने एक्स्ट्रा इस VEDAANG में डाला है क्योंकि यह परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इनके लिए एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा, लेकिन तब तक सामान्य परिचय में दोस्तों इसको आप जान लें। सबसे पहले पद जातानी, जो हमने पद जाने, नाम, आख्यात, उपसर्ग और निपात। तो सबसे पहले नाम क्या है? सत्व प्रधान नाम आनी। दोस्तों यह प्रश्न जैसा है, जैसा यहाँ पे परिभाषा के रूप में लिखा गया है, सत्व प्रधानानि नामानि, अर्थात ऐसा ही प्रश्न परीक्षा में पूछ पूछा जाता है, जिसका अर्थ है क्रिया, सिद्ध क्रिया को नाम कहते हैं। अर्थात जो सत्व है, जो हमारे सामने प्रत्यक्ष है या फिर जिसको हम संज्ञा दे सकते हैं, वही नाम है। आगे चलते हैं आख्यात, भाव प्रधानम आख्यानम, जिसमें असिद्ध क्रिया प्रधान हो उसे हम भाव कहते हैं, आख्यात, आख्यात कहते हैं। प्रश्न आता है दोस्तों डैश प्रधानम आख्यानम, तो आपका उत्तर होगा भाव। इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। तो आगे चलते हैं हम षड भाव विकार इसी के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। तो षड भाव कौन कौन से हैं वो जो विकार के रूप में जाने जाते हैं? तो पहला है जायते, दूसरा अस्ति, तीसरा विपरिणमते, तीसरा चौथा वर्धते, पांचवा अपक्षीयते और छठा विनश्यति। यह छह हैं दोस्तों। जायते अर्थात एक में है जन्म लेना, दूसरे में है होना, तीसरे में है विपरिणमते उसको आगे बढ़ाना, वर्धते आगे बढ़ना, अपक्षीयते उसका अपक्षय होना और विनश्यति अंत में नाश होना। तो दोस्तों इसमें पूरा क्रमानुसार बताया गया है कि जैसे व्यक्ति जन्म लेता है और कैसे उसका अंत में जाके विनाश होता है। यह छह प्रकार की क्रियाएं बताई गई हैं षड्भाव विकार के अंतर्गत। सबसे पहले जायते, तो जायते के लिए प्रमाण है पूर्वस्य आदिमाचष्टे न अपरभाव आचष्टे न प्रतिषेधयति, अस्ति उत्पन्नस्य सत्व अवधारणम। प्रश्न आ गया डैश सत्व अवधारणम किम, तो आपको उत्तर होगा उत्पन्नस्य, कि उत्पन्न व्यक्ति का ही सत्व अवस्था में अवधारण होता है, अर्थात जो व्यक्ति सत्व है, अर्थात वर्तमान में पाया जाता है। आगे भी परिणमते इत्यच्च प्रच्यमानस्य तदभाव विकारम वर्धते स्वांग भयोच्चयम संयोग का नाम व अर्थानाम। आगे चलते हैं, अपक्षीयते, अपक्षीयते ही प्रतिलोम है। प्रश्न आ गया अपक्षीयते किम, तो आपको उत्तर होगा प्रतिलोमम। विनश्यति अपरभावस्य आदिमाचष्टे ना पूर्वम आचष्टे इति विनश्यति। ये दोस्तों छह भाव विकार हैं। आगे चलते हैं, पहले हमने नाम जिसके विषय में सत्व प्रधान नामानी और दूसरे पर था आख्यात भाव प्रधानम आख्यानम। अब तीसरे पर बात करते हैं उपसर्ग। तो उपसर्ग के लिए बताया गया है न निबद्धा उपसर्गा अर्थानिराहुति शाकटायन। शाकटायन के अनुसार दोस्तों यह बताया गया है और गार्गे के अनुसार बताया गया है कि उपसर्ग स्वतंत्र रूप से भी सार्थक होते हैं, निरर्थक नहीं होते हैं। प्रश्न आया कि उपसर्ग स्वतंत्र रूप से सार्थक होते हैं, निरर्थक नहीं होते हैं, यह किसके अनुसार है? तो उत्तर होगा गार्गे के अनुसार। आगे बात करते हैं निपात के विषय में, तो कहा उच्चावशेषु अर्थेषु निपतन्तीति निपात, अर्थात अनेकार्थ होने के कारण इन्हें निपात कहा गया है। लौकिक भाषा में इनका अर्थ है जो ज्ञात रूप में, जो अज्ञात रूप में आ गिरे, अर्थात अज्ञात रूप से आए। आगे बात करते हैं निपात के दोस्तों तीन प्रकार हैं, जैसे उपमानार्थक, कर्मोपसंग्रहार्थक और पद पूर्णार्थक। तो उपमार्थक के अंतर्गत चार आते हैं दोस्तों, इव, न, चित, नु। यह उपमानार्थक है। क्रमोपसंहार अर्थ में च, बा, आ, अह, ह, किल, हि, ननु, खलु, भाष्वत, नूनम। और पद पूर्णार्थक के रूप में कम, इब, इत, उ, त्व, त्वत। दोस्तों मूल रूप से यह पूछा जा सकता है कि निपात के कितने प्रकार हैं, तो दोस्तों तीन होंगे। इसके आगे के जो इनके अंतर्गत आने वाले शब्द अव्यय हैं दोस्तों जो निपात हैं, जैसे इब, न, जैसे यह UGC NET के लिए है दोस्तों, जैसे इब जो निपात है किस अर्थ के अंतर्गत आता है, तो आपको उत्तर होगा उपमानार्थक के अंतर्गत। आगे बात करते हैं कल्प के विषय में, तो सायणाचार्य ने कहा है कल्पयन्ते समर्थयन्ते याग प्रयोगेषु अत्र इति व्युत्पत्ते, अर्थात आचार्य सायण ने कहा है कि जिन ग्रंथों में यज्ञ संबंधी विधियों का समर्थन या प्रतिपादन किया जाता है उन्हें कल्प कहते हैं, जिसमें अर्थात यज्ञ की विधियों का मूल रूप से। जैसे प्रश्न आएगा कि यज्ञों का, यज्ञ विधियों का संपादन किस वेदांग के अंतर्गत होता है, तो आपका उत्तर होगा कल्प। आगे बात करते हैं प्रतिपाद्य विषय क्या है इनके अंतर्गत, तो यज्ञ अनुष्ठान और वैदिक याग जो हैं इसके अंतर्गत आते हैं। कल्प वेदांग के इसमें चार प्रकार हैं, श्रोत सूत्र, गृह सूत्र, धर्म सूत्र, शुल्ब सूत्र। दोस्तों जब मैंने पीछे वेद के भाग में इनको आपको बताया था तो थोड़ा सा इसके अंतर्गत आप परिभाषाएं देख लें कि किसके अंतर्गत कौन सा चीज़ आती है। जैसे श्रोत सूत्र, तो स्रोत अग्नि में होने वाले यज्ञ अर्थात अग्नि से यज्ञ से संबंधित जितने भी यज्ञ इत्यादि का विवरण है वो स्रोत सूत्र के अंतर्गत आता है। गृह सूत्र, इसमें गृह निर्माण, गृह प्रवेश, षोडश संस्कार, पंच महायज्ञ, त्रय ऋण, देवऋण, पितृण और ऋषि ऋण, सम्राट अग्नि, पाक यज्ञ इत्यादि यह गृह सूत्र के अंतर्गत आते हैं। धर्म सूत्र के अंतर्गत दोस्तों वर्णाश्रम और सामाजिक नियम आते हैं। आगे बात आती है शुल्ब सूत्र जो अंतिम है, यह वेदी का माप बताता है दोस्तों। ऋग्वेद के अंतर्गत आने वाले ग्रंथ जिसमें स्रोत सूत्र जो है आश्वलायन और सांख्यायन है। गृह सूत्र जो है आश्वलायन साख्यायन ही है। धर्म सूत्र जो है वशिष्ठ है जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। शुल्ब सूत्र जो है दोस्तों केवल यजुर्वेद के अंतर्गत ही आते हैं, किसी अन्य के अंतर्गत नहीं आते हैं। आगे बात करते हैं शुक्ल यजुर्वेद के स्रोत सूत्र जो है दोस्तों, यह कात्यायन है। गृह सूत्र पारस्कर है दोस्तों, परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है दोस्तों। यह स्लाइड आप चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। धर्म सूत्र जो है हारीत है और शंख है, और इसका शुल्ब सूत्र जो है शुक्ल यजुर्वेद का कात्यायन है। आगे बात करते हैं कृष्ण यजुर्वेद की, इसमें स्रोत सूत्र जो है आपस्तंभ है, वैखानस है, हिरण्यकेशी है, मानव है, बाधुल है, वराह है, सत्याषाढ़ा है और बौधायन है। कृष्ण यजुर्वेद के स्रोत सूत्र के नाम से ही गृह सूत्र और धर्म सूत्र और शुल्ब सूत्र भी हैं दोस्तों, यही है। परंतु तीन गृह सूत्र अधिक हैं जो कि हैं अग्निवेश, काठक और भारद्वाज। अब बात करते हैं सामवेद के विषय में, तो इसका श्रौत सूत्र जो है आर्षेय है, जिसे मशक के नाम से भी जाना जाता है, द्राक्षायण है, लाटायन है और जैमनीय है दोस्तों। आगे बात करते हैं गृह सूत्र के विषय में, तो सामवेद के गृह सूत्र में गोभिल, खादिर और जैमनीय है। धर्म सूत्र जो है गौतम है। शुल्ब सूत्र दोस्तों मैंने आपको जैसे पहले ही कहा कि शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद के अलावा किसी में शुल्ब सूत्र नहीं है, अर्थात वेदी में वेदिका के मापन के विषय में या उसके निर्माण के विषय में केवल यजुर्वेद के अंतर्गत ही आता है। अब बात करते हैं अथर्ववेद के विषय में, तो इसका स्रोत सूत्र बैतान है, गृह सूत्र कौशिक है। दोस्तों यहाँ से महत्वपूर्ण है शुक्ल यजुर्वेद का स्रोत सूत्र जो कि कात्यायन है, गृह सूत्र जो कि पारस्कर है। इसके अलावा धर्म सूत्र जो है ऋग्वेद का वशिष्ठ और सामवेद का धर्मसूत्र गौतम और अथर्ववेद का स्रोत सूत्र वैतान और कौशिक दोस्तों यह महत्वपूर्ण है गृह सूत्र। आगे बात करते हैं ज्योतिष के विषय में, जो छठा अंग है, अंतिम है, इसे वेदांग ज्योतिष के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंतर्गत क्या है, सबसे पहले यह जान लें, जिसमें यज्ञादि विधान का विशिष्ट समय का बोध कराने का माध्यम, अर्थात यज्ञ इत्यादि करवाने के लिए जो हमें समय का बोध कराता है, निश्चित अच्छे शुभ समय का हमें बोध करवाता है, वही ज्योतिष है। कालक्रम का जो बोध करवाता है वही ज्योतिष है दोस्तों। इसके रचयिता जो हैं लगध हैं, बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। प्रश्न आ सकता है कि वेदांग ज्योतिष के रचयिता कौन है, तो उत्तर होगा लगध। इसमें दो विभाग हैं, आर्च ज्योतिष और याजुष ज्योतिष। आर्च ज्योतिष के अंतर्गत छत्तीस अध्याय हैं और यजुष ज्योतिष के अंतर्गत अध्यायों की संख्या उनचास है दोस्तों। ज्योतिष के अंतर्गत दो अयन हैं, उत्तरायण और दक्षिणायन। और विद्वानों के अनुसार उत्तरायण का आरंभ धनिष्ठा नक्षत्र से और दक्षिणायन का आरंभ अश्लेषा नक्षत्र से होता है। वराहमिहिर के अनुसार काल के दो भेद हैं, मकरादि और कर्कादि। अर्थात मकर आ, मकर जब जब सूर्य जो है मकर राशि में जाता है, अर्थात जब जनवरी माह की तेरह तारीख के आसपास जब सूर्य मकर राशि में जाता है, तब उस जब छः महीने का जो अंतराल होगा, समय होगा, उसे मकरादि और उसके पश्चात कर्कादि माना जाएगा। आगे बात करते हैं, ज्योतिष के तीन स्कंद हैं, सिद्धांत, होरा और संहिता, और दो विभाग अन्य हैं जो कि जातक और प्रश्न। तो जातक के अंतर्गत जन्मकालिक शुभाशुभ का वर्णन है और प्रश्न के अंतर्गत तात्कालिक बोध है। दोस्तों यहाँ से प्रश्न ज्योतिष के अंतर्गत से मूल रूप से परीक्षा में यह पूछा जाता है कि जो वेदांग ज्योतिष है इसके रचयिता कौन है, तो आपका उत्तर होगा लगध। और इसके अलावा सिद्धा स्कंध कितने हैं, तो सिद्धांत, होरा और संहिता। यह दोस्तों दो प्रश्न यहाँ से वेदांग ज्योतिष से पूछे जाते हैं मूल रूप से। और अगर इससे थोड़ा आगे जाना हो तो यह पूछा जा सकता है आर्ष ज्योतिष किसके अंतर्गत आता है, तो यह जो ऋग्वेद के अंतर्गत आता है, और यजुष ज्योतिष जो है यजुर्वेद के अंतर्गत आता है दोस्तों। तो दोस्तों आज के भाग में हमने तीनों आज के भाग में हमने छः वेदांगों के पूर्ण रूप से विवरण में जाना। मूल रूप से दोस्तों अगर आप इस वीडियो को दो से तीन बार देखेंगे तो मूल रूप से आपका पूर्ण रूप से वेदांग जो भाग है षड वेदांग, इसके ऊपर आप दोस्तों पूर्ण रूप से अपने पूरे प्रश्न जो है निश्चित रूप से हल कर सकते हैं। और दोस्तों जैसा मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि जो मेरी अगली वीडियो आएगी उसमें मैं आपको प्रीवियस पेपर्स से संबंधित वेद में जितने भी प्रश्न आज तक आए हैं कि हमारा अब वेद भाग पूरा समाप्त हो गया है, तो जितने भी प्रश्न आए हैं उन पे मैं आगे अब वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए नमो नमः दोस्तों।